खादे तेलों के भाव में कमी होने से लोगों ने रात की सांस ली है दो से तीन महीने पहले जो सरसोवे सोयबीन के तेल आसमान चू रहे थे आज उन में 17 से 22 उर्पे तक की कमी आ गई है इसकी वज़ा आयतित खादे तेलों के कर शूने किये जाने के साथ साथ सरकार द्वारा वैदा कारोबार पर रोक लगाने के आदेश जारी करना भी है कारोबारियों का कहना है कि आगे और भी तेल के दामों में कमी देखने को मिल सकती है जिससे लोगों की जेप पर दबाफ कम पड़ेगा बीते एक महीने में अगर तेलों के दाम पर नज़र डाले तो अक्टूबर नवंबर में जो सरसो का तेल 185 रुपे लीटर के भाव पर विक रहा था इस समय वै घटकर 163 से 168 रुपे प्रती लीटर पर आ गया है इसी प्रकार सोयबीन तेल नवंबर में 140 रुपे प्रती लीटर था और इस समय अब घटकर इसके दाम 132 रुपे प्रती लीटर रहे गए है इस बीच सोयबीन तेल का मुले भी कम हुगा है सोयवीन तेल पहले की अपेक्षा 8 रुबे प्रती लीटर कम मूले पर मिल रहा है सरसो की पैदावार पिछले वर्ष की तुलना में इस साल अच्छी हुई है निश्चित रूप से आने वाले दिनों में तेलों के दामों में और कमी आईगी राशन में खादे तेल के वीतरन से भी सरसो तेल की मांग घटती है ये भी दाम में गिरावट की एक वज़ा है पिछले एक महिने में तेल के भाव में अधिक कमी आई है झाले भी आईगी